एक्सरसाइज 6.3 का क्वेश्चन नंबर 6 है, in the figure if triangle A B E, triangle A B E जिसको मैंने ऑरेंज कलर से हाईलाइट किया हुआ है, कॉन्ग्रेंट है किसके, triangle A C D. Automatically अगर ये है तो दूसरा ट्रायंगल क्या होगा, ए सी डी। ऑटोमेटिकली आप अंदाजा लगा सकते हैं कौन से ट्रायंगल की बात हो रही है। ये दोनों ट्रायंगल क्या है, कॉन्ग्रेंट है। कॉन्ग्रेंट ट्रायंगल के करस्पॉन्डिंग पार्ट क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। एंगल भी इक्वल होंगे और उनकी साइड भी इक्वल होंगी। ये बोल देने से मुझे इतनी इन्फॉर्मेशन पता चल चुकी है। हमसे क्या कह रहा है, हमसे ये कह रहा है triangle A D E, A D E ये ऊपर छोटा वाला ट्रायंगल की बात कर रहा है। ऊपर जो छोटा ट्रायंगल है इसको अगर मैं हाईलाइट कर दूं, किससे, ब्लू कलर से हाईलाइट कर देता हूं। ये छोटा ट्रायंगल जो बड़ा ट्रायंगल दिख रहा है ए बी सी, ठीक है, वो दोनों क्या है, सिमिलर है, ये प्रूव करना है हमको। ये ट्रायंगल किसके साथ सिमिलर है, जो बड़ा ट्रायंगल है, ठीक है, ये छोटा ट्रायंगल बड़े ट्रायंगल के साथ सिमिलर है, ये हमको प्रूव करना है। तो शुरुआत करते हैं। इंफॉर्मेशन क्या गिवन है मुझे, गिवन है, given triangle A B E is congruent to triangle A C D. अब मैं अगर दो ट्रायंगल्स कॉन्ग्रेंट है तो उसके करस्पॉन्डिंग पार्ट क्या होते हैं, इक्वल होते हैं कॉन्ग्रेंट ट्रायंगल में। तो मुझे जो इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड है मैं उसको निकाल लेता हूँ, ठीक है। मुझे क्या दिख रहा है, मुझे दिख रहा है मुझे ए डी ई को ए बी सी के सिमिलर प्रूव करना है। सिमिलर प्रूव करने के लिए, सिमिलर प्रूव करने के लिए मुझे रिक्वायरमेंट किस किस चीज की है उस पर फोकस करते हैं। सबसे पहले मैं देख रहा हूं, मुझे क्या दिख रहा है, ये ए पॉइंट ना दोनों ट्रायंगल में आ रहा है। ये जो ए पॉइंट है, देखिए गौर से देखो, एंगल यहाँ भी दिख रहा है ए डी ई, ए इधर भी आया, यहाँ पे ए बी सी, दोनों में ए दिख रहा है। तो एंगल तो क्या हो रहा है, सीधे सीधे एंगल ए दोनों के लिए आ रहा है। अगर एंगल है तो तीन कंडीशन हो सकती हैं, दो कंडीशन हो सकती है। एंगल आ रहा है तो या तो एंगल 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 ये वाली क्राइटेरिया का इस्तेमाल किया जा सकता है, या फिर साइड एंगल साइड इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। बाकी किसी एंगल को फाइंड करना पॉसिबल नहीं लग रहा है, ठीक है, बाकी किसी एंगल को फाइंड करना पॉसिबल नहीं लग रहा है, लेकिन मैं साइड को, क्योंकि ये जो इन्फॉर्मेशन गिवन है इसके हिसाब से मैं साइड फाइंड कर सकता हूँ, ठीक है। एंगल ए मेरे लिए कॉमन आ गया। अगर मैंने इन दोनों ट्रायंगल को सिमिलर प्रूव करना है तो एंगल ए एंगल ए दोनों हो गए कॉमन, कॉमन है तो इसका मतलब इक्वल है, एक चीज हो गई। अब मुझे करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल करना है, मुझे देखना है करस्पॉन्डिंग साइड कौन सी है, ठीक है। पहला ट्रायंगल क्या दिख रहा है, ऊपर छोटे वाले ट्रायंगल का पार्ट देखो ए डी, ठीक है। ए डी अपॉन क्या होना चाहिए, A D upon A B, A D upon A B या A B upon A D, अगर आप छोटा बड़ा जो भी लेना चाहो। ए डी कह रहे हो, ए डी के अपॉन में ए बी, ये दिख रहा है। ए डी जो है वो किसका हिस्सा है, ए डी ए सी डी का हिस्सा है, ए डी ए सी डी का हिस्सा है, ठीक है। इसको देखो, ए डी जो मुझे चाहिए कह रहा हूं मैं, A D upon A B करने के लिए मुझे ए डी और ए बी के बीच में रिलेशन चाहिए। ये जो ए डी है यहां से, ठीक है, ए डी सेकेंड वाले ट्रायंगल में है, और ऐसे ही मुझे क्या चाहिए, ए डी अपॉन, मैंने यहाँ से A D upon A B लिख दिया, ठीक है। ऐसे मुझे क्या चाहिएगा, ए ई अपॉन ए सी, तो ए डी इधर है तो ए सी, ए ई इधर होना चाहिए, ये दिख गया आपको ए ई, ठीक है। इसका मतलब ए डी और ए ई क्या है आपस में इक्वल है। पहली चीज मैं वो निकालूँगा मुझे जो चाहिए, क्योंकि मुझे A D upon A B लिखना है और ए ई अपॉन ए सी लिखना है, तो ए डी और ए ई का आपस में रिलेशन होना चाहिए, वो दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट है तो ये दोनों पार्ट इक्वल हो गए। दूसरा, अब मुझे क्या चाहिए, अब मुझे चाहिए बड़े वाले साइड, ठीक है, मुझे चाहिए ए बी, ये बड़ी साइड किसके इक्वल, ए डी के इक्वल, ए सी के, sorry A C, A B A C के इक्वल होनी चाहिए, ठीक है। ए बी किसमें आ रहा है, ए बी इसमें आ रहा है, देखो इसको अगर मैं कलर से हाईलाइट करूँ ताकि इजीली दिखे, ए बी, ए बी किसके इक्वल चाहिए मुझे, यहाँ A B upon A C ऐसा कुछ लिखूँगा मैं, तो मुझे ए सी भी चाहिए, तो ए बी अगर शुरुआत में है तो यहाँ ए सी, यानी मुझे इन दो ट्रायंगल में जो इन्फॉर्मेशन चाहिए है तो कई सारी चीज़ें इक्वल, और भी साइड्स इक्वल होंगी और भी एंगल इक्वल होंगे, लेकिन मुझे जो चाहिए, मुझे सिर्फ ये दो चीज़ें चाहिए क्योंकि मेरी रिक्वायरमेंट ही यही है। मेरी रिक्वायरमेंट ये क्यों आई, क्योंकि मुझे दिखा कि एंगल ए कॉमन होने वाला है, अगर एंगल ए कॉमन है तो एंगल ए इक्वल है, एंगल ए इक्वल है तो मैं कौन सी क्राइटेरिया का यूज कर सकता हूँ, या तो ए ए ए क्राइटेरिया यूज कर सकता हूँ या फिर एस ए एस। तो मैंने कहा ए ए क्राइटेरिया यूज करने के लिए मुझे बाकी दो एंगल को भी फाइंड करना पड़ेगा, जो फाइंड करना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो मैंने कहा साइड ढूंढता हूँ, साइड ढूँढने में मैंने देखा मुझे कौन कौन सी साइड की रिक्वायरमेंट है, तो वो दिख रही है ये, तो उन्हीं साइड को मैं निकालूँगा ताकि मैं एस ए एस क्राइटेरिया का इस्तेमाल करने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है उससे मैं क्या लिख सकता हूँ, ए बी ए सी के इक्वल होगी, क्योंकि दोनों ट्रायंगल क्या हैं, कॉन्ग्रेंट है, तो A B equal to A C, also A E, ठीक है। मैंने पहले फाइंड कर लिया कि मुझे किस चीज की जरूरत है, ए ई ए डी के इक्वल होगा, ठीक है। ये मैंने क्यों लिखा, Corresponding parts of congruent triangle, corresponding parts हैं ये कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल के, इसलिए ये क्या होंगे, congruent triangle are equal. Congruent triangle के करस्पॉन्डिंग पार्ट क्या होते हैं, आपस में इक्वल होते हैं, इसलिए ये क्या है, आपस में इक्वल है। सिर्फ इन दो इंफॉर्मेशन की मुझे जरूरत थी, ठीक है। तो मैं क्या लिख सकता हूं, अब मैं अगर इनका रेशियो लिखना चाहूं, सो इनका रेशियो लिखना चाहूं A E A B upon A D, मैं जरूरी नहीं A A B upon A E लिखूं, मुझे यहाँ देखना है क्योंकि ये तो इधर उधर इंटरचेंज हो सकते हैं ना। मुझे क्या चाहिए, ए बी, अगर मैंने ए बी लिया तो ए बी के साथ मुझे क्या चाहिए, ए डी। ए बी बड़े वाले ट्रायंगल की साइड है, ए डी छोटे वाले ट्रायंगल की साइड है, तो इसको आगे पीछे लिखा जा सकता है ना। तो मैं क्या लिख सकता हूँ, A B upon A D, ठीक है, इतना अपॉन इतना, ठीक है, ये इंटरचेंज हो सकती है, लेफ्ट साइड राइट साइड में आ सकती है, राइट साइड लेफ्ट साइड में जा सकती है, ठीक है। तो A B upon A D किसके इक्वल होगा, यहाँ से देखते हैं, क्योंकि बड़े वाले ट्रायंगल की साइड ले रखी है, यहाँ भी बड़े वाले ट्रायंगल की दूसरी साइड ए सी अपॉन मुझे क्या चाहिए ए ई आ रहा है, ए सी ऊपर है और ए ई, मैंने ये समझ लो इक्वेशन वन अगर इसको कह लो, इसको इक्वेशन टू कह लो, तो इनका क्या कर लिया, रेशियो ले लिया है, तो ए सी अपॉन ए ई ये आपस में इक्वल होंगे, इक्वल होंगे, क्यों होंगे इक्वल, सपोज ये क्या है वन है और ये क्या है टू, इसकी वैल्यू सपोज मान लो वन है, इसकी वैल्यू क्या है टू, तो इतना अपॉन इतना करोगे और ये टू है तो ये दोनों आपस में इक्वल है, तो इसका मतलब ये भी टू है और ये वन है तो ऑटोमेटिकली ये भी वन है, तो इसका रेशियो करोगे तो वन अपॉन टू, तो ये भी तो इक्वल है ना, तो इसका रेशियो भी करोगे वन अपॉन टू, इसका रेशियो भी one upon two, one upon two, दोनों रेशियो क्या होंगे आपस में इक्वल होंगे। तो उस एग्जाम्पल से आप समझ सकते हो कि ये रेशियो क्यों आपस में इक्वल है, ठीक है। कोई भी एग्जाम्पल ले लोगे आपको रिजल्ट मिल जाएगा कि ए बी अपॉन ए ई या फिर A B upon A D, A C upon A E आपस में इक्वल होंगे अगर इक्वेशन ये बनी हुई है तो, ठीक है। इसको मैं कह लेता हूँ इक्वेशन वन। तो मुझे क्या दिख रहा है, मुझे दिख रहा है एक छोटा ट्रायंगल है A D E, A D E की छोटी साइड ए डी और बड़े वाले ट्रायंगल की बड़ी साइड ए बी का रेशियो, छोट ट्रायंगल छोटे वाले ट्रायंगल की छोटी साइड ए ई और बड़े वाले ट्रायंगल की बड़ी साइड ए सी के रेशियो दोनों क्या है, दो रेशियो, दो ट्रायंगल की दो करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो क्या है आपस में इक्वल है, दो साइड का, ठीक है। अगर इन दोनों साइड के बीच का एंगल भी क्या हो जाए, इक्वल हो जाए, तो मुझे देखना है ए बी और ए सी के बीच में बनने वाला एंगल, ए बी और ए सी के बीच में कौन सा एंगल बन रहा है, एंगल ए। ए डी और ए ई के बीच में, ए डी और ए ई के बीच में कौन सा एंगल बन रहा है, ए, सेम एंगल। तो क्योंकि एंगल सेम है तो दोनों के लिए क्या होगा, इक्वल होगा। तो मैं लिख सकता हूं इसको in triangle A D E and triangle A B C, मैं क्या लिख सकता हूं कि भैया साइड तो, साइड का रेशियो तो इक्वल है, ठीक है, साइड का रेशियो क्या है मेरे लिए इक्वल है, A B upon A D, A B upon A D, A B upon A D equal to A C upon A E. साथ ही साथ ऑल्सो एंगल ए, छोटे वाले ट्रायंगल एंगल के लिए लिखूं मैं या बड़े वाले के लिए लिखते हैं पहले, angle B A C, B A C is equal to angle D A E, D A E. तो एक एंगल इक्वल है और दो करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो भी इक्वल है, तो कौन सी property, by S A S similarity criterion, क्या हो जाएंगे दोनों triangle, triangle A D E and A D E is similar to triangle A B C. A D upon A B या फिर A B upon A D, A B upon A D, A C upon A E, A C upon A E, साथ साथ एंगल ए और एंगल ए क्या हैं, इक्वल हैं। तो इस क्राइटेरिया से, ऐसे सिमिलरिटी क्राइटेरिया से दोनों ट्रायंगल क्या हो गए, सिमिलर हो गए। तो हम लिख सकते हैं हेंस प्रूव्ड, हेंस प्रूव्ड।